हेलो फ्रेंड्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज हम वेदों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, वेद किसे कहते हैं? तो वेद प्राचीन भारत के साहित्य हैं तथा हिंदुओं के धर्म ग्रंथ भी हैं। वेद सबसे प्राचीन ग्रंथों में से एक है। वेद शब्द संस्कृत भाषा के विद् शब्द से बना है, अतः वेदों का शाब्दिक अर्थ ज्ञान है, अर्थात वेदों को हम ज्ञान के ग्रंथ भी कह सकते हैं। वेदों की संख्या चार है। वेदों को अपौरुषेय भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इन्हें किसी व्यक्ति द्वारा नहीं लिखा गया, ये सुनकर ग्रहण किए गए हैं। तो जो ज्ञान सुनकर ग्रहण किया जाता है उसे श्रुति ज्ञान कहा जाता है। अतः वेदों को अपौरुषेय और श्रुति भी कहा गया है। और वेदों की जो भाषा वो वैदिक संस्कृत है। इस वीडियो में हम जो चार वेद हैं उनके बारे में संक्षिप्त तौर से पढ़ेंगे और एक एक वेद का, चारों वेदों का, चार वेद कौन कौन से? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। इन सब का हमने अलग से भी वीडियोज बनाए हैं, तो आप इन सभी वेदों के बारे में जानने के लिए हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इतिहास से संबंधित नई नई जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखिएगा, सबसे पहले हम आपको ये बताएंगे कि वेद हैं क्या, कितने लाभदायक हैं। तो इतिहास की जानकारी प्राप्त करने के लिए, प्राचीन इतिहास की जानकारी प्राप्त करने के लिए वेद बहुत ही महत्वपूर्ण स्रोत हैं। तो भारत का प्राचीन साहित्य अत्यंत विशाल है। यह प्रधानतः संस्कृत भाषा में लिपिबद्ध किया गया है। भारत की प्राचीनतम लिपि ब्राह्मी है। परंपरा के अनुसार इसकी उत्पत्ति स्वयं ब्रह्मा से हुई। नारद स्मृति में कहा गया है कि ब्रह्मा यदि लिपि द्वारा उत्तम नेत्र का विकास नहीं करते तो लोगों की शुभ गति नहीं होती। संस्कृत भाषा हमारी राष्ट्रीय निधि तथा यह हमारी संस्कृत संस्कृति का मुख्य वाहन भी है। अतः भारतीय संस्कृति के ज्ञान के लिए संस्कृत में लिखे गए साहित्य का अध्ययन करना आवश्यक है। तो प्राचीन भारतीय साहित्य को अध्ययन की सुविधा के लिए मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है। वो दो भाग कौन कौन से हैं? एक है आपका धार्मिक साहित्य और एक है लौकिक साहित्य।
सॉरी, यहाँ हम धार्मिक साहित्य के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। धार्मिक साहित्य को फिर से दो भागों में विभाजित किया गया, वो कौन कौन से? ब्राह्मण अथवा वैदिक साहित्य। तो ब्राह्मण अथवा वैदिक साहित्य जिसमें वेद आते हैं वो हम अब पढ़ेंगे। और ब्राह्मणेतर अथवा अवैदिक साहित्य, तो ब्राह्मणेतर साहित्य के बारे में हमने पहले वीडियो बनाया है। ब्राह्मणेतर साहित्य में कौन कौन से सा साहित्य आता है, जैसे आपके त्रिपिटक हैं, जातक कथाएं हैं, आगम है। तो बौद्ध और जैन धर्म से संबंधित जो भी साहित्य है, जो भी ग्रंथ है, वो आपके ब्राह्मणेतर साहित्य में आते हैं। तो ब्राह्मण अथवा वैदिक साहित्य, इसके अंतर्गत वेद तथा उससे संबंधित ग्रंथ, महाकाव्य, स्मृति आदि आते हैं, जो भारतीय मनीषियों के ज्ञान की अक्षय निधि है। इनके बारे में जो जानकारी वो इस प्रकार से है, देखिएगा। वेद, तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं वेद क्या है, जो हमारा मेन टॉपिक है उस पर अभी आते हैं हम। तो वेद शब्द का अर्थ ज्ञान होता है। इस प्रकार इसमें भारत का प्राचीन ज्ञान सुरक्षित है। वेद भारतीय संस्कृति के आधार हैं तथा भारत के प्राचीनतम धर्म ग्रंथ हैं। भारतीय परंपरा वेदों को अपौरुषेय अथवा ईश्वर निर्मित मानती है। इसके अनुसार सृष्टि के आदि में ब्रह्मा ने कुछ ऋषियों को मंत्रों का प्रकाश दिया। ऋषियों ने उन्हें अपने शिष्यों को बताया। यह क्रम चलता रहा तथा यह ज्ञान श्रवण परंपरा से सुरक्षित रहा। कालांतर में जो वेदव्यास जी हैं उन्होंने इस ज्ञान को संकलित कर दिया और इसी कारण वेदों को श्रुति भी कहा जाता है, ठीक है ना। वेद कितने हैं? वेद चार हैं। तो वेदों की संख्या चार है। कौन कौन से? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। और ये चार वेद हैं। इनमें सबसे जो प्राचीन जो सबसे प्राचीन वेद है वो कौन सा है? ऋग्वेद। तो इनमें ऋग्वेद सबसे प्राचीन एवं महत्वपूर्ण रचना है। तो ऋग्वेद के बारे में यहाँ पर हमने संक्षिप्त तरीके से समझाया, देखिएगा। ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है। यह वेद सनातन धर्म का सबसे आरंभिक स्रोत है। इसमें दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस सूक्त, तीन शाखाएं हैं। वेद मंत्रों को सूक्त कहा जाता है। गायत्री मंत्र का वर्णन ऋग्वेद में किया गया है। ऋग्वेद में देवताओं की स्तुति वाले मंत्र भी हैं। ऋग्वेद में दस मंडल हैं, जिसमें से दूसरे से सातवां मंडल सबसे प्राचीन है और गोत्र मंडल भी कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि जो दूसरे से सातवां जो मंडल है वो <coughs> सॉरी इनकी रचना जो दूसरे से सातवां जो मंडल है, इनकी रचना है वो गोत्र विशेष के ऋषियों द्वारा की गई, इसलिए इसे गोत्र मंडल भी कहा जाता है। अगला वेद आता है सामवेद। सामवेद में साम शब्द का अर्थ है गान, अर्थात हम कह सकते हैं कि सामवेद में ऋग्वैदिक मंत्रों को गाने योग्य बनाया गया है। इसमें एक हजार आठ सौ पचहत्तर ऋचाएँ हैं तथा पचहत्तर सूक्तों को छोड़कर शेष सूक्त ऋग्वेद से लिए गए हैं, ठीक है ना। इसे प्राचीन भारतीय संगीत शास्त्र भी कहा जाता है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि वेदों में जो संगीत शास्त्र वेद कौन सा कहलाता है, वो है आपका सामवेद। सामवेद का प्रमुख देवता सविता अर्थात सूर्य है, किंतु सूर्य के अलावा इंद्र तथा सोम का भी वर्णन मिलता है। सामवेद को भारतीय संगीत का मूल माना जाता है। इस वेद का प्रथम दृष्टा वेदव्यास के शिष्य जैमिनी को माना माना गया है। अनुष्ठान और हवन के समय सामवेद के मंत्र गाए जाते हैं। अगला वेद आता है यजुर्वेद। यजुर्वेद हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण श्रुति धर्म ग्रंथ है तथा चार वेदों में से एक वेद है। इसमें गद्य तथा पद्य दोनों में मंत्र हैं, लेकिन यह वेद मुख्य रूप से गद्यात्मक ग्रंथ है। यज्ञ में कहे जाने वाले गद्यात्मक यंत्रों को यजुष कहा जाता है, ठीक है। यजुर्वेद में यज्ञों की विधियों का वर्णन मिलता है। यह वेद कर्मकांडीय ग्रंथ है। ऋग्वेद की रचना सप्त सिंधु प्रदेश में हुई, जबकि यजुर्वेद की रचना कुरुक्षेत्र प्रदेश में हुई। अंतिम जो वेद है वो है अथर्ववेद। अथर्ववेद संहिता हिंदू धर्म के पवित्रतम और सर्वोच्च धर्म ग्रंथ वेदों में से एक है। यह वेद सबसे बाद में लिखा गया। अथर्ववेद में देवताओं की स्तुति के साथ साथ चमत्कार, चिकित्सा विज्ञान और दर्शन के भी मंत्र हैं। इसके रचयिता श्री ऋषि अथर्व हैं। यह वेद आर्य संस्कृति के साथ साथ अनार्य संस्कृति से भी संबंधित है। अतः इस वेद को पूर्व के तीन वेदों के समान महत्व प्रतिष्ठा प्राप्त नहीं है और इसे वेदत्रयी अर्थात ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद में शामिल नहीं किया गया। कभी कभी पूछ लेते हैं एग्जाम में कि वेदत्रयी किसे कहते हैं, वो है आपके ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद, अथर्ववेद नहीं है, क्योंकि इसमें जादू टोने आदि का भी विवरण दिया गया है। इसमें 20 मंडल, सात सौ इकतीस सूत्र, पाँच हजार चार सौ सत्तानवे मंत्र मिलते हैं, जिसमें से 200 मंत्र ऋग्वेद से लिए गए हैं। अथर्ववेद में तंत्र मंत्र, जादू टोना, शल्य चिकित्सा, औषधि विज्ञान की जानकारी भी मिलती है, इसलिए इसको अनार्य वेद भी कहा गया है, क्योंकि अनार्य संस्कृति के तत्व हैं।
इस वेद को भारतीय चिकित्सा शास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ कहा जाता है। तो भारतीय चिकित्सा शास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है? अथर्ववेद। मगध अंग जैसे क्षेत्रों हस्तिनापुर के राजा परीक्षित का उल्लेख भी अथर्ववेद में ही मिलता है। मगध के लोगों को अथर्ववेद में व्रात्य कहा गया है। ठीक है, तो देखिएगा फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने वेदों के बारे में संक्षिप्त तौर से जानकारी प्राप्त की है और आगे के वीडियोज़ में हमने इनके इन सब वेदों के बारे में अलग-अलग भी बताया है। तो हमारे YouTube channel India old days पर बने रहें। धन्यवाद।